Corona virus को लेकर सिंगोड़ी सरकारी अस्पताल में नहीं है स्वास्थ्य सुविधा की व्यवस्था। नाम मात्र के लिए बनाया गया आइसोलेशन वार्ड। कोरोना मरीज की जांच की नहीं कोई भी व्यवस्था, न कोई एमबीबीएस डॉक्टर। दिखावे के लिए बनाया गया कोरोना जांच सेंटर, 20 बेड का बनाया गया है वार्ड। ग्राम सिंगोड़ी के प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में कोरोना वायरस बीमारी को लेकर मरीजों के लिए आइसोलेशन वार्ड बनाया गया, किंतु यदि वहां पर कोरोना की पहचान है तो किसी भी बाहरी व्यक्ति की जांच के लिए यदि उसे सिंगोड़ी के प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में ले जाया जाए तो यहाँ पर ऐसी कोई भी इलाज की व्यवस्था नहीं है, जिससे कि उस व्यक्ति को उसकी जांच का ये पता लगाया जा सके कि उसे आखिर क्या है। कोरोना टाइम सेंटर में 20 पलंग का वार्ड बनाया गया है, जहां मरीजों को 14 दिन के लिए देखरेख के लिए रखा जाएगा। हालांकि अभी एक भी मरीज को भर्ती नहीं किया गया, किंतु जब ये सेंटर बनाया गया है तो ये सर्व सुविधा होना अति आवश्यक है। जहां संपूर्ण भारत में कोरोना वायरस को लेकर अलर्ट किया गया है, किंतु छिंदवाड़ा जिले के सिंगोड़ी स्वास्थ्य केंद्र में बनाया गया ये सेंटर स्वास्थ्य के हिसाब से सही नहीं है, ना ही यहाँ पर जांच का कोई व्यवस्था है। लोगों का कहना है कि सिंगोड़ी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र को जब कोरोना को लेकर आइसोलेशन सेंटर बनाया गया तो यहाँ पर एमबीबीएस डॉक्टर वर्तमान परिस्थितियों को देखते हुए 24 घंटे के लिए उपलब्ध होना चाहिए, क्योंकि ये लगभग 42 ग्रामों का मुख्य केंद्र बिंदु है। चूंकि ये एक महामारी के रूप में प्राणघातक बीमारी है जिसको लेकर सारा देश सतर्क है, किंतु यहाँ पर देखने में ये आता है कि इस सेंटर में लोगों का किसी भी प्रकार से इलाज नहीं हो पाता। लोगों का ये मानना है कि यदि कोई भी व्यक्ति जो बाहर या अन्य प्रदेशों से व विदेशों से आ रहे हैं तो उसका त्वरित उपचार इस केंद्र में भले ही ना हो, लेकिन इसे कोरोना टाइम सेंटर बना दिया गया है, लेकिन ये मात्र दिखावा है। यदि कोई भी संभावित मरीज यहाँ पहुँचते हैं तो उन्हें छिंदवाड़ा या अमरवाड़ा पहुँचाने की बात कही जाती है, जिससे यहाँ बनाया गया सेंटर मात्र शोभा की सुपारी सिद्ध हो रहा है। वहीं इस महामारी की बीमारी फैलने के बाद दूसरे शहरों या प्रदेशों में काम करने वाले, पढ़ने वाले या नौकरी करने वाले लोग अपने घर वापस आए हुए हैं, जिनका टेस्ट क्षेत्र की जनता को सुरक्षित करने हेतु अति आवश्यक है। किंतु सिंगोड़ी में जांच की कोई भी व्यवस्था नहीं होने से परेशानी का सामना भी लोगों को करना पड़ रहा है। आसपास के ग्रामीण अंचलों में निवास करने वाले लगभग 50 से अधिक लोग जो दिल्ली, महाराष्ट्र, हैदराबाद, कर्नाटक, नासिक, आंध्र प्रदेश, अमरावती, नागपुर, गोवा, पूना और भिलाई से अपने घरों में वापस पहुंचे हैं। इस संबंध में जब अमरवाड़ा बीएमओ डॉक्टर अर्चना केथवास से बात की गई तो उन्होंने बताया कि ये सिर्फ आइसोलेशन वार्ड है। यदि कोई मरीज सस्पेक्टेड मिलता है तो उसे 14 दिन तक आइसोलेशन में ऑब्जर्वेशन के लिए रखा जाता है। फिलहाल परिस्थितियों को देखते हुए सारे हालात सामान्य हैं और हम व हमारी स्वास्थ्य टीम पूरी तरह से सजग है। किसी भी प्रकार की सूचना पर हम तत्काल कार्रवाई करेंगे। NTV time news reporter Yogesh Chaurasia की रिपोर्ट, सिंगोड़ी।